नमस्कार दोस्तों मैं सुधीत साथ सच के साथ सवाल यह है कि टाइगर जैरा महतों को राइनितिक में क्यों आना पड़ा एसी क्या वजा थी तो टाइगर जैरा महतों भली बाती जान रहे हैं कि एक अस्टुडेंट का आवाज आज कोई नहीं सुन रहे हैं एक मईदूर भाई का आवाज कोई नहीं सुन रहे हैं इतनी खनी संपती होने के बावजुद भी आज हमारी जारखन के लोग बाहर पलाइन किये हुए हैं यहां कि बिधायक सानसद क्या कोई कलकर खाने नहीं लगा सकते थे जो आज एक पढ़े लिखे युवा बेरोजगार जारखन में घुम रहे हैं इससे साब पता चलता था कि जारखन के बारे में कोई सोचने वाले नहीं हैं आज जारखन को बड़े-बड़े सताधारी पाटियें लूट रहे हैं और यह सब देख करके आज जारखन के पढ़े लिखे युवा जो आज राइनितिक मुद्दे में आना चाह रहे हैं कि सिस्टम को बड़ना होगा तो सिस्टम को हाथों में होना चाहिए तब हम लोग जाकर के जारखन के हित में कुछ कर पाएंगे तो जारखन का तकदीर और तस्वीर बहुँ जल्द बदलने वाला है क्योंकि टाइगर जरा मातों सांसद के रूप में हम लोग बहुँ जल्द देखने वाले हैं और टाइगर जरा मातों अगर सांसद बनते हैं तो जारखन का तस्वीर बदल जाएगा और जारखंड के मैजदूर भाई और स्टूडेंट का उस पर उम्मीद है और उस उम्मीद पर टाइगर जरा मातों खारा उतरेंगे जय हिंद मैं सुधिर साथ सच के साथ